हाय दोस्तों, मैं मनोज सर। आज से आप लोग का सामान्य विज्ञान घटना चक्र सीरीज में चल रहा है दोस्तों। तो दोस्तों देखिए, <clears throat> ये जो सामान्य विज्ञान है आपका एपीएस के लिए भी है, आरओ आरओ के लिए भी है। और दोस्तों तो देखिए दोस्तों, जो आज का टॉपिक है वो है भौतिक विज्ञान। तो भौतिक विज्ञान में हम कराने जा रहे हैं क्वेश्चन आप लोगों को, क्योंकि देखिए विज्ञान से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों शक्ति। शक्ति का मात्रक क्या होता है दोस्तों? शक्ति का मात्रक होता है वाट। क्या होता है? वाट। यदि आपसे शक्ति का मात्रक पूछा जाए कि हर्ट्ज है कि वोल्ट है कि वाट है कि न्यूट्रॉन है, तो इसमें क्या सही है दोस्तों? वाट सही है। अगला देखिए, विद्युत शक्ति का इकाई क्या है? एम्पियर, वोल्ट, कुलाम, वाट। तो इसमें क्या है दोस्तों? वाट है। अगला देखिए, बल का मात्रक है फैराडे, फर्मी, न्यूटन, रदरफोर्ड। तो इसमें क्या है दोस्तों? न्यूटन है। क्या है? न्यूटन है। कार्य का मात्रक है जूल, न्यूट्रॉन, वाट, डाइन। तो इसमें क्या है? जूल है दोस्तों। क्या है? जूल। कार्य का मात्रक क्या है? जूल। अगला देखिए, आवृत्ति को मापा जाता है हर्ट्ज में, मीटर सेकंड में, रेडियम में, वाट में। तो किसमें है? आवृत्ति को हर्ट्ज में करते हैं दोस्तों। अगला देखिए, हर्ट्ज में क्या मापा जाता है? आवृत्ति, ऊर्जा, उष्मा, गुणवत्ता। तो इसमें क्या है? आवृत्ति। अगला देखिए, प्रकाश वर्ष इकाई है दूरी की, समय की, आयु की, प्रकाश की तीव्रता। तो प्रकाश वर्ष किसकी मतलब इकाई है? दूरी की है दोस्तों। किसकी? दूरी की। अगला देखिए, प्रकाश वर्ष होता है वह वर्ष जिसमें प्रकाश का प्रकाश अधिकतम रहा हो, वह वर्ष जिसका कार्यभार हल्का हो, प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी, सूर्य द्वारा पृथ्वी के बीच की औसत दूरी। तो इसमें क्या है? प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी। अगला देखिए, प्रकाश वर्ष निम्नलिखित की इकाई है ऊर्जा का, तीव्रता का, उम्र का, दूरी का। तो इसमें क्या है दोस्तों? दूरी का। अगला देखिए, प्रकाश वर्ष का मात्रक है प्रकाश की तीव्रता का, समय का, दूरी का, प्रकाश वेग का। तो प्रकाश वर्ष का मात्रक क्या है? दूरी का है। अगला देखिए, प्रकाश वर्ष है वह वर्ष जिसमें फरवरी उनतीस दिनों की होती है, वह दूरी जो प्रकाश एक वर्ष में तय करता है, वह समय जो सूर्य की किरणें पृथ्वी तक पहुंचने में लेती है, वह समय जिसमें अंतरिक्ष यान पृथ्वी से चंद्रमा तक पहुंचने में लेता है। तो वह दूरी जो प्रकाश जो प्रकाश एक वर्ष में तय करता है। अगला देखिए, एक पारसिक तारों संबंधी दूरियां मापने का मात्रक बराबर है 4.25 प्रकाश वर्ष, 3.25 प्रकाश वर्ष, 4.50 प्रकाश वर्ष, 3.05 प्रकाश वर्ष। तो इसमें क्या है? 3.25 प्रकाश वर्ष है। अगला देखिए, एक पारसिक तीन गुणित दस के घाते सोलह मीटर, एक प्रकाश वर्ष बराबर नौ दशमलव चार छः गुणित दस के घाते पंद्रह मीटर, एक पारसिक बराबर three point two six two प्रकाश वर्ष। अगला देखिए, पारसिक मात्रक है दूरी की, समय की, प्रकाश की चमक की, चुंबकीय बल की। तो इसमें क्या है? दूरी की है दोस्तों। अगला देखिए, माप की कौन सी इकाई 0.39 से गुणा करने पर इंच प्राप्त होता है? मिलीमीटर में, सेंटीमीटर में, मीटर में, डेसीमीटर में। तो क्या है दोस्तों? सेंटीमीटर में। अगला देखिए, छः फीट लंबे व्यक्ति की ऊंचाई नैनोमीटर में कैसे व्यक्त की जाएगी? एक सौ तिरासी गुणित दस के घाते छः नैनोमीटर, दो सौ चौंतीस गुणित दस के घाते छः नैनोमीटर, एक सौ तिरासी गुणित दस के घाते सात नैनोमीटर, एक सौ इक्यासी गुणित दस के घाते सात नैनोमीटर। तो एक सौ एक सौ तिरासी गुणित दस के घाते सात नैनोमीटर। अगला देखिए दोस्तों, यहाँ पर दिया हुआ है एक नैनोमीटर में कितने मीटर होते हैं? दस के घाते माइनस नौ। और एक फीट में कितने मीटर होते हैं? Zero point three zero five. एक फीट में तीस दशमलव पाँच गुणित दस के घाते सात नैनोमीटर। छः फीट में कितने होते हैं? सिक्स इंटू थ्री तीस दशमलव पाँच गुणित दस के घाते सात नैनोमीटर। अगला देखिए, एक नैनोमीटर सेंट एक नैनोमीटर होता है दस के घाते माइनस सिक्स सेंटीमीटर, दस के घाते माइनस सात सेंटीमीटर, दस के घाते माइनस आठ सेंटीमीटर, दस के घाते माइनस नौ सेंटीमीटर। तो दस के घाते माइनस सात सेंटीमीटर। एक नैनोमीटर में कितना होता है? वन पॉइंट जीरो गुणित दस के घाते माइनस नौ मीटर। और दस घाते माइनस नौ मीटर is equal to कितना होता है? दस घाते माइनस सात मीटर। एक नैनोमीटर बराबर होता है दस के घाते माइनस नौ मीटर, दस के घाते माइनस सिक्स मीटर, दस के घाते माइनस दस मीटर, दस के घाते माइनस तीन मीटर। तो दस के घाते माइनस नौ मीटर होता है। अगला देखिए, एम्पियर मापने की इकाई है वोल्टेज, विद्युत धारा, प्रतिरोध, पावर। तो इसमें क्या है? एम्पियर की इकाई क्या है दोस्तों? विद्युत धारा है। क्या है? विद्युत धारा। अगला देखिए, मेगावाट बिजली के नापने की इकाई है जो उत्पादित की जाती है, उपभोग की जाती है, बचत की जाती है, ट्रांसमिशन में हास हो जाती है। तो क्या है? उत्पादित हो जाती है। अगला देखिए, यहाँ दिया <coughs> भौतिक राशियां दिया है, यहाँ इकाई दिया है। त्वरण का क्या दिया है? मीटर पर सेकंड स्क्वायर। बल का क्या दिया है? जूल। कृत कार्य का क्या दिया है? न्यूटन सेकंड। आवेग का क्या दिया है? न्यूटन सेकंड दिया है। अगला देखिए, निम्न, निम्न में से निम्नलिखित एसआई यूनिटों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो कार्य का जूल है, बल का न्यूटन है, द्रव्यमान का क्या है? किग्रा है, दाब का डाइन है। तो इसमें क्या नहीं है दोस्तों? दाब का डाइन नहीं होता है, दाब का एसआई मात्रक पास्कल होता है। निम्नलिखित में से किस राशि का मात्रक नहीं है? प्रतिबल है, बल, विकृति, दाब। तो इसमें देखिए किस राशि का मात्रक नहीं है, तो विकृति का नहीं है दोस्तों। किसका है? विकृति का। अगला देखिए, यहाँ दिया है इकाई, यहाँ दिया प्राचलन, यहाँ दिया वाट, नाट, नाटिकल मील, कैलोरी, यहाँ दिया उष्मा, यहाँ दिया नौसंचालन, यहाँ दिया समुद्री जहाज की गति, यहाँ दिया शक्ति। तो वाट का देखिए क्या दिया है? शक्ति। नाट का क्या दिया है? समुद्री जहाज की गति। और नाटिकल मील क्या दिया? नौसंचालन। कैलोरी का क्या दिया है? उष्मा।
अगला देखिए दोस्तों, यहाँ दिया है जूल, इधर दिया जा रहा है, तो जूल का क्या होता है कार्य, एम्पियर का क्या होता है धारा, वाट का क्या होता है सामर्थ्य, वोल्ट का क्या होता है विभवांतर, कैलोरी का क्या होता है ऊष्मा। तो इसमें देखिए तीन एक दो चार। अगला देखिए पूछ रहा था कौन सुमेलित नहीं है, तो देखिए नॉट का क्या होता है जहाज के चाल की माप, नॉटिकल मील का होता है नौ संचालन में प्रयुक्त दूरी की इकाई, एंगस्ट्रॉम क्या होता है प्रकाश के तरंग दैर्ध्य की इकाई, और डी क्या होता है प्रकाश वर्ष। ये गलत है दोस्तों। अगला देखिए एंगस्ट्रॉम इकाई है तरंग दैर्ध्य की, ऊर्जा की, आवृत्ति की, वेग की। तो एंगस्ट्रॉम किसकी इकाई है, तरंग दैर्ध्य की है दोस्तों। अगला देखिए एक हार्स पावर में कितने वाट होते हैं, एक हज़ार, सात सौ पचास, सात सौ छियालीस, सात सौ अड़तालीस। तो कितना होता है दोस्तों, सात सौ छियालीस होता है। अगला देखिए सूची वन सूची दो दिया है, यहाँ दिया है उच्च वेग, तरंग दैर्ध्य, इधर दाब, ऊर्जा, और यहाँ क्या दिया है मैक, एंगस्ट्रॉम, पास्कल, जूल। तो देखिए इसमें क्या है दोस्तों, आ, इसमें सही है आपका सी, मतलब उच्च वेग का क्या होता है मैक, तरंग दैर्ध्य क्या होता है एंगस्ट्रॉम, दाब का क्या होता है पास्कल, ऊर्जा क्या होता है जूल। अगला देखिए दोस्तों, जूल ऊर्जा से उसी तरह संबंधित है जैसे पास्कल से संबंधित है। मात्रा, दबाव, घनत्व, शुद्धता, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्या है, दबाव। अगला देखिए एक माइक्रॉन बराबर होता है एक बटे दस मिलीमीटर, एक बटे सौ मिलीमीटर, एक बटे एक हजार मिलीमीटर, एक बटे दस हजार मिलीमीटर। तो एक बटे एक हजार मिलीमीटर है। अगला देखिए दोस्तों, एक माइक्रॉन लंबाई प्रदर्शित करता है दस के घाते माइनस सिक्स सेंटीमीटर, दस के घाते माइनस फोर सेंटीमीटर की, एक मिमी की, एक मिमी की। तो यहाँ पर क्या दिया है, दस के घाते माइनस फोर सेंटीमीटर की। अगला देखिए निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, तो देखिए डेसिबल का क्या है, डेसिबल दिया है ध्वनि की प्रबलता इकाई, अश्वशक्ति दिया है शक्ति की इकाई, समुद्र मील दिया है नौ संचालन में दूरी की इकाई, सेल्सियस, ये गलत है दोस्तों। अगला देखिए निम्नलिखित में से कौन सी एक ऊष्मा की इकाई नहीं है, तो देखिए calorie, kilo calorie, kilo joule, watt, इसमें से वाट नहीं है दोस्तों, ठीक है ना। अगला देखिए ऊष्मा की इकाई निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है, सेंटीग्रेड, कैलोरी, अर्ग, जूल। तो इसमें कौन सा नहीं है दोस्तों, देखिए कौन सा नहीं दिया है, तो सेंटीग्रेड नहीं है, ठीक है ना। एक किलोमीटर दूरी का तात्पर्य है सौ मीटर, एक हज़ार सेंटीमीटर, एक हज़ार मीटर, सौ सेंटीमीटर। तो क्या है, एक हज़ार मीटर है। अगला देखिए एक पिकोग्राम बराबर होता है दस के घाते माइनस सिक्स ग्राम की, दस के घाते माइनस नौ ग्राम की, दस के घाते माइनस बारह ग्राम की, दस के घाते माइनस पंद्रह ग्राम की। तो इसमें क्या है, दस के घाते माइनस बारह ग्राम की। अगला देखिए दोस्तों, पास्कल इकाई है आर्द्रता की, दाब की, वर्षा की, तापमान की। तो क्या है? दाब की है दोस्तों। अगला देखिए, दाब की इकाई क्या है? न्यूटन वर्ग मीटर, न्यूटन मीटर, न्यूटन, न्यूटन प्रति मीटर, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसमें क्या है? न्यूटन वर्ग मीटर है दोस्तों। अगला देखिए, दाब का मात्रक है किग्रा प्रति वर्ग सेंटीमीटर, किग्रा प्रति सेंटीमीटर, किग्रा प्रति मिलीमीटर, किग्रा प्रति घन सेंटीमीटर, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए उपयुक्त में से कोई नहीं है। अगला देखिए, पारिस्थितिक दबाव की इकाई क्या है? बार है, नॉट है, जूल है, ओहा है। तो बार है दोस्तों, क्या है? बार। अगला देखिए, एक किग्रा प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर दाब समतुल्य है 0.1 बार की, 1.0 बार की, 10.0 बार की, दस सौ दशमलव जीरो बार की, तो 1.0 बार के है। अगला देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा अदिश राशि है? बल है, दाब है, वेग है, त्वरण है। तो इसमें क्या है? दाब। क्या है दोस्तों? दाब। अगला देखिए, तेल की एक बैरल निम्न में से लगभग कितना होता है? 131 लीटर, एक सौ उनसठ लीटर, एक सौ उन्यासी लीटर, 201 लीटर। तो इसमें क्या है? एक सौ उनसठ लीटर है दोस्तों। तो देखिए एक बैरल में कितना लीटर होता है? एक सौ अट्ठावन दशमलव नौ आठ सात तीन लीटर होता है। अब इधर देखिए, लंबाई की न्यूनतम इकाई क्या है? माइक्रोन, नैनोमीटर, एंगस्ट्रॉम, थर्मामीटर। तो दोस्तों थर्मामीटर। अब इधर देखिए, एक माइक्रोन में कितने मीटर होते हैं? दस के घाते माइनस सिक्स। एक नैनोमीटर में कितना होता है? दस घाती माइनस नौ मीटर। एक एंगस्ट्रॉम में कितना मीटर होता है? दस घाती माइनस दस मीटर। एक फर्मी मीटर में कितना होता है? दस घाती माइनस पंद्रह मीटर। अगला देखिए, यहाँ दिया है क्यूसेक। क्यूसेक की क्या है? प्रवाह की दर है। बाइट क्या है? कंप्यूटर है। रिएक्टर क्या है? भूकंप की तीव्रता है। बार क्या है? दाब है। ठीक है, इसमें क्या सही है? बी सही, तीन चार दो एक। क्यूसेक में क्या मापा जाता है? जल की शुद्धता, जल की गहराई, जल का बहाव, जल की मात्रा। तो जल का बहाव है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक वायुमंडल की ओजोन परत की मोटाई नापने वाली इकाई है? Not, Dobson, पॉइज, मैक्सवेल। तो क्या है? डॉब्सन है दोस्तों। अगला देखिए, अल्टीमीटर क्या है? ऊंचाई मापक यंत्र है। एमीटर क्या है? विद्युत धारा की मापक यंत्र है। एनीमोमीटर क्या है? वायु वेग मापी है। और बैरोमीटर क्या है? वायुमंडलीय दाब मात्र है। कार्डियोग्राफ क्या है? हृदय गति को रिकॉर्ड करने वाला उपकरण है। डायनमो क्या है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाला उपकरण है। और इलेक्ट्रिक ईईजी क्या है? मस्तिष्क की विद्युतीय गति को मापने वाला यंत्र है। एंडोस्कोप क्या है? शरीर के आंतरिक अंगों का निरीक्षण करने वाला यंत्र है। फैदमोमीटर क्या है? सागर की गहराई मापने की युक्ति है। और हाइड्रोमीटर क्या है? द्रव जल की तुलनात्मक घनत्व मापने वाला यंत्र। अगला देखिए, हाइग्रोमीटर क्या है? वायुमंडलीय की सापेक्षिक आर्द्रता का माप करने वाला यंत्र। लैक्टोमीटर क्या है? दूध की गुणवत्ता का पता लगाने के लिए उसकी अपेक्षित घनत्व की मापन करने वाला उपकरण। अगला देखिए दोस्तों, सोनार, सोनार निम्नलिखित द्वारा में प्रयोग लाया जाता है अंतरिक्ष या, अंतरिक्ष यात्रियों द्वारा, डॉक्टरों द्वारा, इंजीनियरों द्वारा, नौसंचालकों द्वारा। तो क्या है? नौसंचालकों द्वारा है। अगला देखिए, महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? आइडियोमीटर, गैल्वेनोमीटर, सेक्सटेंट और सोनार। तो इसमें क्या है दोस्तों? सोनार है। अगला देखिए, सोनार में हम उपयोग करते हैं रेडियो तरंगों का, श्रव्य ध्वनि तरंगों का, पराश्रव्य तरंगों का, अपश्रव्य तरंगों का। तो पराश्रव्य तरंगों का है। ध्वनि की तीव्रता मापने वाला यंत्र क्या है? कोरोनोमीटर, एनीमोमीटर, आइडियोफोन, आइडियोमीटर है। ध्वनि की तीव्रता किसमें मापते हैं दोस्तों? आइडियोमीटर। अगला देखिए दोस्तों, एनीमोमीटर से निम्नलिखित में किसका मापन किया जाता है? पानी के बहाव की गति, पानी की गहराई, पवन वेग, प्रकाश की तीव्रता। तो ये क्या है दोस्तों? पवन वेग है। अगला देखिए, वायु की गति निम्नलिखित के द्वारा नापी जाती है, barometer, anemometer, hydrometer, wind vane. तो इसमें क्या है? एनीमोमीटर है। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? एनीमोमीटर वायु की चाल, अमीटर विद्युत धारा, टैकियोमीटर दाबांतर, ये गलत है दोस्तों, और पायरोमीटर उच्च ताप है। अगला देखिए, पायरोमीटर किसके मापन में प्रयोग किया जाता है? तो वायुमंडलीय दाब की, आर्द्रता की, उच्च ताप की, घनत्व की। तो पायरोमीटर किसमें मापा जाता है? उच्च ताप की दोस्तों। अगला देखिए, निम्नलिखित संयंत्रों में से किसका उपयोग अत्यधिक उच्च ताप को मापा मापने में किया जाता है? पायरोमीटर और फोटोमीटर, पोनो फोनोमीटर, पाइक्वेनोमीटर। तो क्या है? पायरोमीटर है। क्या है? पायरोमीटर। निम्नलिखित में तापमापियों में किसे पायरोमीटर कहा जाता है? पायरोमीटर कहा जाता है। ताप विद्युत तापमापी, विकिरण तापमापी, गैस तापमापी, द्रव तापमापी। तो विकिरण तापमापी है। अगला देखिए, वह थर्मामीटर जो 2000 डिग्री सी मापने हेतु उपयुक्त हो वह है गैस थर्मामीटर, पारे का थर्मामीटर, पूर्ण विकिरण पायरोमीटर, वाष्प दबाव थर्मामीटर। तो क्या है? पूर्ण विकिरण पायरोमीटर। और पायरीलियोमीटर का प्रयोग निम्न में से किसे नापने के लिए किया जाता है? सन स्पॉट को, सोलर रेडिएशन को, हवा ताप को, पौधों के ताप को। तो सोलर रेडिएशन को। मैं और मैनोमीटर द्वारा किसकी माप की जाती है? वायु दाब, गैसों का दाब, द्रवों का घनत्व, सतह पर तेल का दबाव। तो इस पे क्या है? गैसों का दाब। अगला देखिए दोस्तों, यहाँ दिया है उपकरण यंत्र, यहाँ मापने की इकाई दिया है। तो एमीटर को किसमें मापते हैं दोस्तों? एमीटर को धारा में। हाइग्रोमीटर को किसमें मापते हैं? सापेक्षिक आर्द्रता में। स्प्रिंग तूल किसको नापते हैं? भार में। बैरोमीटर किसको नापते हैं? दाब में। तो इसमें देखिए क्या सही है? बी, तीन चार दो एक, तीन चार दो एक। अगला देखिए, इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो सुमेलित नहीं है। ऑडियोमीटर किसमें है? वाहनों के पहियों द्वारा तय की गई दूरी मापने का यंत्र। और ऑन्डोमीटर क्या है? विद्युत चुम्बकीय तरंगों की आवृत्ति मापने का यंत्र। और ऑडियोमीटर क्या है? ध्वनि तीव्रता मापने की युक्ति। और डी क्या है?
अगला देखिए दोस्तों, विद्युत धारा निम्न में किस उपकरण से नापी जाती है? वोल्टमीटर, एमीटर, वोल्टामीटर और पोटेशियोमीटर। तो इसमें क्या है? एमीटर है दोस्तों। क्या है? एमीटर। अगला देखिए, वायुमंडलीय दाब को मापने में यंत्र का उपयोग किया जाता है। हाइड्रोमीटर, बैरोमीटर, मैनोमीटर, हाइग्रोमीटर। तो क्या है दोस्तों? बैरोमीटर है। क्या है? बैरोमीटर। साधारण बैरोमीटर में कौन सा द्रव का प्रयोग होता है? छोड़िए इसको। दूध का अपेक्षित घनत्व ज्ञात किया जा सकता है हाइड्रोमीटर से, ब्यूट्रोमीटर से, लैक्टोमीटर से, थर्मामीटर से। तो लैक्टोमीटर से है। अगला देखिए, दूध के घनत्व को किसके द्वारा मापा जाता है? लैक्टोमीटर, हाइड्रोमीटर, बैरोमीटर, हाइग्रोमीटर। तो क्या है दोस्तों? लैक्टोमीटर है। अगला देखिए, वायुमंडलीय की सापेक्षिक आर्द्रता नापी जाती है हाइड्रोमीटर से, हाइग्रोमीटर से, लैक्टोमीटर से, पोटेशियोमीटर से। तो ये क्या है? हाइग्रोमीटर से। अगला देखिए, हवा में आर्द्रता को नापने के लिए कौन सा उपकरण प्रयोग में लाया जाता है? हाइड्रोमीटर, हाइग्रोमीटर, स्पेक्ट्रोमीटर और यूडियोमीटर। तो क्या है? हाइग्रोमीटर है। अगला देखिए, वायु की आर्द्रता मापने के लिए कौन से यंत्र के प्रयोग में लाया जाता है? हाइग्रोमीटर, हाइड्रोमीटर, मैनोमीटर और ओडोमीटर। तो इसमें क्या है? हाइग्रोमीटर है। अगला देखिए, हाइग्रोमीटर से नापा जाता है वातावरणीय आर्द्रता, वातावरणीय दाब, उच्च ताप, वायु वेग। तो इसमें क्या है? वातावरणीय आर्द्रता है। अगला देखिए दोस्तों, आर्द्रता को मानांकित करने का उपकरण निम्न में कौन सा है? थर्मोस्टेट, पायरोमीटर और हिप्सोमीटर, हाइग्रोमीटर। तो इसमें क्या है? हाइग्रोमीटर है। अगला देखिए, आर्द्रता किस उपकरण से नापी जाती है? हाइड्रोमीटर, हाइग्रोमीटर, पायरोमीटर, लैक्टोमीटर, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसमें क्या है? हाइग्रोमीटर है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? थर्मोसिस्टर, इलेक्ट्रॉनिक थर्मामीटर, संधारित थर्मामीटर और बाईपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर दृष्टकारी, जंक्शन डायोड आवर्धक। तो इसमें क्या है? थर्मो थर्मोसिस्टर, इलेक्ट्रॉनिक थर्मोमीटर। अगला देखिए, स्टेथोस्कोप और रिफ्रैक्टोमीटर और कैरेक्ट्रोमीटर, लक्सीमीटर। प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए, सोने की शुद्धता का पता लगाने के लिए, हृदय की ध्वनि सुनने के लिए, रक्तचाप मापने के लिए। तो इसमें क्या है दोस्तों? सी सही है, तीन चार दो एक। रक्त का दाब नापने के यंत्र का नाम है टैकोमीटर, स्फैग्नोमीटर, एक्टीमीटर, बैरोमीटर। स्फैग्नोमीटर है। अगला देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे 1500 डिग्री सेल्सियस से अधिक ताप मापने हेतु प्रयोग में लाया जाता है? चिकित्सीय थर्मामीटर, ताप वैद्युत युग्म थर्मामीटर, प्लेटिनम प्रतिरोध थर्मामीटर, पायरोमीटर। तो इसमें क्या है? पायरोमीटर है। क्या है? पायरोमीटर। प्रकाश की तीव्रता नापने के लिए जिस उपकरण का उपयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? एनीमोमीटर, कोलोरीमीटर, लक्सीमीटर, अल्टीमीटर। तो क्या है? लक्सीमीटर है दोस्तों। अगला देखिए, रडार का उपयोग, रडार का उपयोग में आते हैं प्रकाश तरंग द्वारा वस्तुओं का पता लगाने में, ध्वनि तरंगों को परावर्तित करके वस्तुओं का पता लगाने में, रेडियो तरंगों द्वारा वस्तु की स्थिति ज्ञात करने में, वर्षा करने वाले बादलों को पीछा करने में। तो इसमें क्या है? रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की स्थिति ज्ञात करने में। अगला देखिए, निम्न में कौन सी राशि रिएक्टर पैमाने में मापी जाती है? हिमनद की चाल, जनसंख्या वृद्धि, भूकंप की तीव्रता, पृथ्वी के अंदर का तापमान। तो भूकंप की तीव्रता। अगला देखिए, भूकंप की तीव्रता का मापन किया जाता है रिएक्टर पैमाने में, कैल, कैल्वियन, केल्विन पैमाने पर, डेसिबल में, पास्कल में। तो क्या है? रिएक्टर पैमाने पर। रिएक्टर पैमाना मापने के लिए प्रयोग होता है ध्वनि की गति, प्रकाश की तीव्रता, भूकंपी लहरों का आयाम, ध्वनि की तीव्रता। तो भूकंपी लहरों का आयाम। अगला देखिए, भूकंपों की तीव्रता मापी जाती है रिएक्टर पैमाने में, डेसिबल पैमाने में, पीएच पैमाने में, सेल्सियस पैमाने में। तो इसमें क्या है? रिएक्टर पैमाने में। कौन सा सुमेलित नहीं है? सेल्सियस ताप, किलोवाट विद्युत और आर एच, आर एच गुणक रक्त, रिएक्टर पैमाना आर्द्रता। तो इसमें क्या है? रिएक्टर पैमाना आर्द्रता। तार के निम्नलिखित में से किस पैमाने में ऋणात्मक माना नहीं, मान नहीं होता है? सेल्सियस, फारेनहाइट, केल्विन, र्यूमर। तो कौन है? केल्विन। अगला देखिए, निम्न में कौन सी भूकंपीय यंत्र कौन सा है? Seismograph, seismograph, Geiger counter, rain gauge. तो इसमें क्या है? सिस्मोग्राफ है। अगला देखिए, भूकंप की तीव्रता किसमें मापी जाती है? बैरोमीटर, हाइड्रोमीटर, पॉलीग्राफ, सिस्मोग्राफ। तो इसमें क्या है? सिस्मोग्राफ है। अगला, निम्नलिखित युक्तियों में किसके द्वारा भूकंप की तीव्रता का मापन किया जाता है? सिस्मोग्राफ के द्वारा और स्टेथोस्कोप के द्वारा, कोमोग्राफ के द्वारा, पेरिस्कोप के द्वारा। तो इसमें क्या है? सिस्मोग्राफ के द्वारा। सिस्मोग्राफ का रिकॉर्ड करता है हृदय की धड़कन, वायुमंडल का दबाव, भूचाल, इनमें से कोई नहीं। तो क्या है? भूचाल है। अगला देखिए, भूकंप, सिस्मोग्राफ और ऊंचाई अल्टीमीटर, विद्युत धारा एमीटर, प्रतिरोध ओम। अगला देखिए, इसमें आपका ए सही है दोस्तों। इसमें दिया है फैदोमीटर, बैरोमीटर, हाइग्रोमीटर, अल्टीमीटर। तो देखिए, फैदोमीटर है समुद्र की गहराई से, बैरोमीटर वायुमंडलीय दाब से और हाइग्रोमीटर वायुमंडलीय आर्द्रता से। ठीक है दोस्तों, तो इसमें क्या सही है? बी, चार एक दो तीन। अगला देखिए, फैदमोमीटर का उपयोग किसे नापने में किया जाता है? भूकंप, वर्षा, समुद्र की गहराई, ध्वनि की तीव्रता। समुद्र की गहराई। अगला देखिए, एनिमोमीटर वायुवेग, सिस्मोग्राफ भूकंप और बैराग्राफ वायुमंडलीय दाब, हाइग्रोमीटर आर्द्रता। तो इसमें क्या सही है दोस्तों? डी। एनिमोमीटर वायुवेग, सिस्मोग्राफ भूकंप, बैरोग्राफ वायुमंडलीय दाब, हाइग्रोमीटर आर्द्रता।
अगला देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है। तो देखिए मैनमोमीटर क्या है, दाब से है, कार्बोरेटर किससे है, आंतरिक दहन इंजन, कार्डियोग्राफ किसमें है, हृदय गति, और इसमें डी नहीं सही है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किसके मापन में, अब देखिए पॉलीग्राफ झूठ बोलने वाला, झूठ बोलने, झूठ का पता लगाने वाला यंत्र है, पायरोमीटर उच्च ताप मापने का यंत्र है, और गायरोस्कोप घूमती हुई वस्तुओं की गति नापने का यंत्र है, और का, अरे काइमोग्राफ शरीर की क्रियाओं को ग्राफ द्वारा निरूपित करने वाला यंत्र है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, धन्यवाद।